गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज मैं इस वीडियो में सीखेंगे कि किसी भी डेट पर कैसे दिन क्या था पता लगाया जाए, ठीक है। तो चलिए आज इस वीडियो में हम लोग यही सीखने वाले हैं और ये बहुत ही बढ़िया जो है टॉपिक है और ये जो है बहुत बार कंपटीशन में पूछे जाते हैं और जिसको नहीं पता रहता है इस क्वेश्चन को नहीं लगा पाते हैं और चले जाते हैं, और जो कि बहुत आसान होता है फिर भी, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को किस प्रकार लगाएँगे, ठीक है, आपको बताते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबाएँ। तो चलिए देखिए यहाँ पर किस प्रकार से क्वेश्चन लगेगा। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा है मंथ कोड, एमसी का मतलब मंथ कोड है। मंथ कोड में कैसे जानेंगे, देखिए ये जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल सब पूरा यहाँ दिसंबर तक लिखा हुआ है, ठीक है। अगर मंथ जो है, देखिए हमारी बात समझिए, अगर वर्ष जो है लीप ईयर है तो मंथ कोड ऊपर वाला लिखोगे, और अगर सामान्य वर्ष है तो नीचे वाला मंथ कोड हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि कैसे जानेंगे कि भाई लीप ईयर है, कैसे जानेंगे कि सामान्य वर्ष है। कोई भी वर्ष, जैसे मान लीजिए 2016 लिखा है, अगर ये क्या हो जाए चार से पूर्णतया कट जाए तो ये आपका लीप वर्ष हो जाएगा, ठीक है। और चार से न कटे तो क्या हो जाएगा, सामान्य वर्ष हो जाएगा। तो हमको लग रहा है कि ये साम लीप ईयर और सामान्य वर्ष तो आपको आसानी निकल जाएगा। भाई इसको काटोगे चार पंचे बीस, चार चौक सोलह, आपका जीरो बढ़ाओगे चार चौक सोलह हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका लीप ईयर था। और यहाँ पर देखिए 1947 इसको काटोगे नहीं कटेगा, तो ये आपका क्या है, लीप वर्ष है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए लीप और सामान्य में अंतर क्या है, दो चीज़ का अंतर है। जैसे लीप में जीरो तीन होता है, सामान्य में वन फोर होता है, बाकी इधर का तो सब वही रहता है सेम टू सेम, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जैसे कभी भी किसी तारीख पर, ठीक है, किसी डेट पर कौन सा दिन था, उसके लिए हमको एक फार्मूला याद रखना है। ये फार्मूला छोटा सा है। आरडी का मतलब रिक्वायर्ड डेट, एलटीडीवाई का मतलब होता है last two or three digit of the year, CQ का मतलब होता है कंप्लीट क्वोशेंट, एमसी का मतलब होता है मंथ कोड, डेट का मतलब जिस डेट पे आप दिन निकालना चाह रहे हो वो, वो उसको यहाँ पर रखोगे, और ये आपका अपॉन सेवन, और डिवाइड कर दोगे। डिवाइड करने के बाद जो शेषफल आ जाएगा, जो रिमाइंडर आएगा, उसको इसमें देख लेना, जो आए, जैसे शेषफल मान लीजिए छः आ गया तो समझ जाना कि फ्राइडे था उस दिन। अगर शेषफल मान लीजिए पाँच आ गया तो जान लेना थर्सडे था, ठीक। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो ले लिया है, तो मान लीजिए हम लेख निकाल ले रहे हैं कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, ठीक। तो चलिए देखते हैं इस पर कौन सा दिन था। एल टी डी वाई का मतलब क्या है, last two और three digit of the year. तो देखिए 1900 वाले में तो टू डिजिट लेते हैं, जैसे 2000 आ जाता है थ्री डिजिट ले लेते हैं, जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस है तो सैंतालीस आपका एल टी डी वाई हो गया, और यहाँ पर उन्नीस सौ पचासी में पचासी हो गया, 2000 पे जैसे 2000 पहुंचेगा वैसे 100 हो जाता है, ठीक है। अरे भाई उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ छियासी, छियासी हो जाएगा, उसी तरह 2000 जैसे पहुंचेगा वैसे 100 हो जाएगा कि नहीं ये, ठीक है। और जैसे उसके आगे जाएगा तो उसमें जुड़ता जाएगा, जैसे 2001 है तो 101 हो गया, 2021 है तो 121 हो गया। तो चलिए यहाँ पर देखिए हम पहले इस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का निकालते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए, और सी क्यू कैसे निकलते हैं, सी क्यू बराबर होता है एल टी डी वाई बटे चार, ठीक। आप कुल मिलाकर के जो यहाँ पर एल टी डी वाई आएगा उसको चार से भाग कर दीजिए, जितना भागफल जाएगा वही एल टी आपका सी क्यू हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं किस प्रकार से लगेगा। यहाँ पर जैसे एल टी डी वाई लिखा है, एल टी डी वाई की वैल्यू यहाँ पर क्या है, फोर्टी सेवन है, ठीक। सी क्यू लिखा है तो फोर्टी सेवन को चार से भाग कर दीजिए। चलिए फोर्टी सेवन डिवाइडेड बाई चार, तो चार से भाई सी क्यू बराबर L T D Y upon four है ना यहाँ पर, तो चार से भाग करेंगे, चार एक नम चार कट गया, फिर सात बचा, फिर चार एक नम क्या आ जाएगा बताओ, चार एक नम चार कट गया, ठीक, कटा नहीं है, तीन बज गया। अब यहाँ पर देखिए कितनी बार गया, ग्यारह बार गया, तो हम ग्यारह लिखेंगे, पॉइंट में करके नहीं लिखते हैं, ठीक। अब यहाँ मंथ कोड, मंथ कोड आपका कौन सा है भाई, आपका अगस्त किस मंथ, मन, अगस्त का मंथ कोड क्या है, थ्री है, तो यहाँ पर थ्री लिख दीजिए। और डेट आप देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, डेट पंद्रह तारीख लिखा है, तो यहाँ पर आप फिफ्टीन लिख दीजिए अपॉन सेवन, और सबको चलिए ऐड करते हैं, ठीक। फाइव, यहाँ पर देखिए पहले देख लीजिए सेवन थ्री, ऐसे भी कर सकते हो, five three eight one nine nine eight sixteen, ठीक है। आगे बढ़िए नाइन सेवन सिक्सटीन, ठीक। अब आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं क्या हो रहा है। यहाँ पर फोर वन फाइव और यहाँ पर क्या आ जाएगा, फोर फाइव और वन सिक्स और वन कैरी सेवेंटी सिक्स आ जाएगा, ठीक। मतलब पाँच तीन आठ, आठ एक नौ, नौ छः, नौ सात सोलह, ठीक। और यहाँ पर देखिए इधर क्या है, एक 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 दो, दो चार छः और एक हासिल सात। अब चलिए इसको भाग करिए, देखते हैं कितना आता है। तो जब सात से सेवेंटी सिक्स को डिवाइड करेंगे, ठीक, तो सात का नम सात कट गया, छः बचा। अब छः में तो बिना पॉइंट बढ़ाए भाग जाएगा नहीं, तो चलिए छः आपका शेष फल आ गया। तो चलते देखते हैं कि इसमें कहीं छः है, हाँ बिल्कुल है, फ्राइडे के सामने। तो आपका जो देश आज़ाद हुआ है वो फ्राइडे के दिन हुआ है, शुक्रवार के दिन, ठीक। तो आप देखिए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, शुक्रवार था, समझ में आ गया होगा। तो आप इसको जो है लिख लीजिए, बहुत ही बेहतरीन तरीका है। इससे जो है आप क्या कर सकते हो कि किसी भी डेट पर कौन सा दिन था, इस नियम से यूज करके आप उसको निकाल सकते हो। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है, देखिए यहाँ पर लिखा है, देखिए क्या लिखा है, दो अक्टूबर उन्नीस, यहाँ पर मान लीजिए एटीन नाइनटीन कर दिया, क्योंकि नाइनटीन का ही सब पढ़ा रहे हैं तो ठीक है आज तो नाइनटीन सिक्सटी नाइन लिखा है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा भाई, आपका एल टी डी वाई कितना हो जाएगा, सिक्सटी नाइन हो गया, ठीक। और यहाँ पर देखिए सी क्यू कितना हो गया, सी क्यू का मतलब सिक्सटी नाइन को हम क्या करेंगे, सिक्सटी नाइन को फोर से डिवाइड करेंगे, तब सी क्यू निकलता है कि नहीं, सी क्यू। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर वन जा फोर, यहाँ पर कितना बचेगा, टू बचा, ये हो गया। फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, आपका यहाँ पर वन बचा, ठीक, सत्रह आ गया। इसके आगे ले जाएंगे तो पॉइंट में आएगा, लेकिन पॉइंट में नहीं ले जाना है। और अक्टूबर देखिए कौन सा है, अक्टूबर के आगे एक लिखा है कोड, और डेट क्या है, दो तारीख है, अपॉन सेवन। चलिए इसको जोड़ते हैं तो कितना आएगा, दो एक तीन, तीन सात तीन दस, दस नौ उन्नीस, ठीक। आगे बढ़िए, छः सात और एक हासिल आठ हो गया, ठीक। क्लियर हो गया नहीं हो गया? चलिए इसको डिवाइड करते हैं। तो 89 अपॉन देखिए सेवन है तो सेवन से करें, सेवन वन जा सेवन, वन बचा नाइनटीन हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन कितना बचा, फाइव बचा। तो फाइव देखिए किसके सामने है, थर्सडे। तो थर्सडे माने बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार था। किस डेट पे? इस वाले डेट पे। ये कोई गांधी जी का जन्म तिथि नहीं है, ठीक है। उनके जन्म तिथि में क्या था, अठारह सौ एटीन सिक्स नाइन सिक्स नाइन था, लेकिन हमने यहाँ पर क्या लिया है, नाइनटीन सिक्स नाइन लिया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आज मैंने आपको जो बताया, उम्मीद कर रहा हूं कि आपके समझ में आ गया होगा। अगर आपके समझ में आ गया है तो इस प्रकार से बाकी डेट भी आप जो है चेक कर लीजिएगा। आज के डेट पे आप देख लीजिए कि आप आज अगर आप चेक करना चाहो तो जैसे मान लीजिए कि जि, आप जिस दिन भी आप इस वीडियो को देख रहे हो उस दिन, उस दिन का आप डेट डाल दीजिएगा यहाँ पर, और यहाँ पर मंथ कोड उस, उस, उसी, उसी मंथ का डाल दीजिएगा, हंड्रेड परसेंट वो आपका आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। उम्मीद कर रहा हूँ समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया है तो, ठीक है। लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबाएं। Thank you.